Hello friends, welcome back to diet zone. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं डाइटिशियन नेहा सिंह, डाइटिशियन न्यूट्रिशनिस्ट। आज हम डिस्कस करेंगे हाई प्रोटीन फूड के बारे में। जिन भी खाद्य पदार्थों में सबसे ज़्यादा अमाउंट में प्रोटीन अवेलेबल होता है उनके बारे में मैं आज आपको बताने वाली हूँ। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले ब्रीफ कर लेते हैं कि प्रोटीन क्या होता है। प्रोटीन एक macronutient है। इसके अंदर बहुत सारे अमाइनो एसिड्स अवेलेबल होते हैं जो कि हमारी बॉडी को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं और हमारी न्यू सेल्स को डेवलप करने में हेल्प करते हैं और हमारी सेल्स को जो डैमेज हो जाती हैं उनको रिपेयर करने में हेल्प करते हैं। प्रोटीन हमारी बॉडी में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं बिकॉज प्रोटीन का इंटेक प्रतिदिन हमारी बॉडी को बहुत अधिक मात्रा में रिक्वायर्ड होता है हमारी मसल्स को डेवलप करने के लिए, टिश्यू, आपके स्किन, हेयर, बोन्स की हेल्थ को मेंटेन करने के लिए। प्रोटीन डेली लाइफ में बहुत एसेंशियल रोल प्ले करते हैं। आपका immune function, movement, hormone synthesis and chemical reaction के लिए बहुत नेसेसरी होते हैं। प्रोटीन आपको पर डे कितना लेना है वो आपकी बॉडी साइज, आपका एक्टिविटी लेवल, आपका वेट, आपकी एज, आपका प्रेगनेंसी स्टेटस उस पर निर्धारित होता है। But for normal person according to RDA आपको डेली 0.8 ग्राम पर केजी बॉडी वेट प्रोटीन लेना ही चाहिए। अगर आप 0.8 से कैलकुलेट करते हैं, यदि आपका वज़न 60 केजी है तो 60 केजी में 0.8 ग्राम के हिसाब से लगभग आपको 50 ग्राम तक प्रोटीन लेना चाहिए प्रतिदिन। पर हम इंडियन, हम भारतीय लोग बहुत कम मात्रा में प्रोटीन लेते हैं बिकॉज हम वेजिटेरियन हैं। सेकंड, हमें उस चीज़ की अवेयरनेस नहीं होती है। वाला नाश्ता करते हैं तो वो आपको लंबे समय तक भूख नहीं लगने देता। इसका मतलब ये है कि वो आपके वज़न को कम करने में भी हेल्प करता है। सो प्रोटीन बहुत अच्छा है वज़न को कम करने के लिए। नंबर टू, सार्कोपेनिया को कम करने में मदद करता है। नंबर थ्री, आपका बीपी अगर बढ़ा हुआ है, आप हाइपरटेंशन से ग्रसित हैं तो उसको भी कम करने में मदद करता है। जो भी आपके टिश्यूज़, मसल्स डैमेज हो जाती हैं उनको रिपेयर करने में हेल्प करता है। इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करता है, आपके स्किन, आपके हेयर, इनको भी इम्प्रूव करता है। तो प्रोटीन डेली आपकी डाइट में लेना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सो, अब मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ प्रोटीन के कुछ ऐसे सोर्सेज जो कि आप अगर अपनी डाइट में ऐड कर लेते हैं तो आपकी प्रोटीन रिक्वायरमेंट फुलफिल हो जाती हैं। जो भी सोर्सेज हैं वो प्योरली वेजिटेरियन लोगों के लिए हैं। वेजिटेरियन सोर्सेज के साथ साथ ये बहुत सस्ती मात्रा में भी आपको अवेलेबल हो जाते हैं। So number one is soybean. Soybean में बहुत अच्छी मात्रा में प्रोटीन अवेलेबल होते हैं। 30 से 40 ग्राम सोयाबीन अगर आप लेते हैं तो उससे आपको 11 ग्राम तक प्रोटीन प्रोवाइड होता है।
नंबर टू, अंकुरित। अंकुरित में डिफरेंट डिफरेंट दाल का डिफरेंट डिफरेंट प्रोटीन रिक्वायरमेंट्स होती हैं। जैसे कि दाल का स्प्राउट अगर आप बनाते हैं तो सात ग्राम प्रोटीन आपको मिलता है सतहत्तर ग्राम दाल के स्प्राउट से। राजमा स्प्राउट अगर आप 180 ग्राम तक लेते हैं तो 8 ग्राम प्रोटीन मिलता है। मटर का स्प्राउट अगर आप 120 ग्राम तक लेते हैं तो 11 ग्राम प्रोटीन आपको उससे मिलता है। चना स्प्राउट्स अगर आप 140 ग्राम तक लेते हैं तो 36 ग्राम प्रोटीन आपको मिलता है। सबसे ज़्यादा मात्रा में चने के अंदर प्रोटीन अवेलेबल होते हैं। मूंग स्प्राउट अगर आप 100 ग्राम तक लेते हैं तो उसमें 3 ग्राम प्रोटीन ही अवेलेबल है। यदि आप सोयाबीन का स्प्राउट बनाते हैं 70 ग्राम तक तो उससे आपको लगभग 9 ग्राम प्रोटीन मिलता है। तो ये थे दालों के स्प्राउट के प्रोटीन। नंबर तीन, दालें। दालों में 100 ग्राम दाल में 4.68 ग्राम प्रोटीन अवेलेबल होते हैं। नंबर चार, दूध। 244 ml दूध अगर आप लेते हैं तो 8 ग्राम प्रोटीन उसमें अवेलेबल होते हैं। नेक्स्ट, मूंगफली। मूंगफली में 26 ग्राम प्रोटीन अवेलेबल होता है यदि आप 100 ग्राम मूंगफली का इंटेक रोजाना करते हैं तो। नेक्स्ट, कॉटेज चीज़। 100 ग्राम कॉटेज चीज़ में 11 ग्राम प्रोटीन अवेलेबल होता है। कॉटेज चीज़ का मतलब आप घर पर ही जिस चीज़ को प्रिपेयर कर रहे हैं। नेक्स्ट, ग्रीक योगर्ट। एक कप ग्रीक योगर्ट अगर आप लेते हैं तो उसमें 17 ग्राम तक प्रोटीन अवेलेबल होते हैं। नेक्स्ट, किनुआ। किनुआ 100 ग्राम अगर आप लेते हैं तो 8 ग्राम प्रोटीन उसमें अवेलेबल होता है। नेक्स्ट, सीड्स। सभी प्रकार के सीड्स को मिलाकर अगर आप 28 ग्राम तक लेते हैं तो 9 ग्राम प्रोटीन आपको उससे मिलता है। नेक्स्ट, पनीर। 100 ग्राम पनीर अगर आप लेते हैं तो 18 ग्राम प्रोटीन आपको पनीर से प्रोवाइड होता है। तो ये थे top 10 protein rich food product जो कि आप अपनी डेली दिनचर्या में ऐड कर सकते हैं। यदि आप इनमें से पांच चीज़ों को भी अपनी डेली रूटीन में ऐड करते हैं तो आपकी जो डेली रिक्वायरमेंट है प्रोटीन की वो आप फुलफिल कर सकते हैं। बट जो मैंने आपको रिक्वायरमेंट्स बताई हैं वो एक नॉर्मल साधारण पर्सन के लिए हैं। यदि आपका वज़न कम है, ज़्यादा है, आप किसी बीमारी से ग्रसित हैं या फिर आप एथलीट्स में हैं या जिम गोइंग हैं या फिर आप किसी एक्सीडेंटल इंजरी से सफ़र कर रहे हैं या फिर आप किसी सर्जरी से सफ़र कर रहे हैं तो उस सिचुएशन में आपके प्रोटीन की रिक्वायरमेंट्स टोटली डिफरेंट होती हैं। सो, ये थे वेजिटेरियन सोर्सेज जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। तो जल्दी से इनको अपनी डाइट में ऐड करें। वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को हिट ज़रूर करें, तभी न्यूली अपडेटेड वीडियो आप देख सकेंगे। Bye bye.